SP के मकान में घुस के गालियाँ दे के आया था SP दरवाजा बंद करके अंदर घुस गया था।
हम्म।
अकबर निकाल लो इसको निकाल लो। SP को गाली दे के आया था।
कौन है मुकेश त्यागी?
मुकेश त्यागी SP शशांक मेरी बात सुन ले 2021 की अगर सुनता हो तो इस वीडियो को।
हम्म।
2021 का दिन याद करे तेरी गार्ड में वहाँ तेरी कोठी में घुस के गाल देगा। तने एक चोर के कंधे पर रख के बंदूक चलाई है ना तो किसी ईमानदार आदमी है कह देता है मेरे मैं तो दो बार रिजाइन भी दे चुका था या तो ये इस सिस्टम को सुधारो नहीं तो मेरे से तो देखा नहीं जाता गलत काम मेरा रिजाइन मंजूर क्यों नहीं कराया?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन एक चोर के कंधे पे रख के बंदूक चला दी जो SP को गाली दे के आया है SP के घर पे गुंडागर्दी करके आया है SP को शायद पता नहीं इस बंदे का बैकग्राउंड।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बारे में आप खुफिया तौर से पता करना पुलिस वालों में भी।
हम्म हम्म
इससे बड़ा त्यागी से बड़ा चोर महकमे में और है नहीं, ये कलंक है पुलिस डिपार्टमेंट पे और कई जगह की वीडियो भी आई हुई है।
नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इस समय ग्राउंड MEDIA देख रहे हैं। इस वक्त पानीपत में हमारी टीम मौजूद है। आशीष उर्फ सिंघम, haryanapolice के वो जवान जिनको फिलहाल बर्खास्त कर दिया गया है। इससे पहले की भी तमाम तस्वीरें पानीपत जिले का जो गांव मांडी है वहां पर जो महापंचायत की गई थी वो तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई थी। सोनू मालपुरिया ने भी ऐलान किया था, किसान नेता यहाँ पर आए थे, उन्होंने भी अल्टीमेटम शासन प्रशासन को दिया था कि यदि 15 तारीख तक सिंघम को नहीं छोड़ा जाता है तो चाहे थाने या फिर, अ, कोर्ट का या फिर जेल का घेराव करना पड़े, लेकिन एक प्लान बना दिया गया था, लेकिन उससे पहले ही सिंघम को देर शाम छोड़ दिया गया था। कई बातचीत है, आपके भी कमेंट आए थे कि अजय भाई एक बार आशीष का इंटरव्यू जरूर लीजिएगा, चार पांच जो पर्सन है आपके उनका जवाब जरूर लेंगे आशीष भाई से। आशीष, सबसे पहले तो ग्राउंड MEDIA में आपका स्वागत है। राम राम जी भाई साहब।
जय हिंद जय भारत सभी देशवासियों को बहुत बहुत धन्यवाद जो मेरा बढ़ चढ़ कर साथ दिया इस मुहिम में, करप्शन के खिलाफ मुहिम में।
जी। हम्म। हम्म।
सभी संस्थाएं, गांव, पूरा इंडिया लेवल पर जो इंडिया के लोग बाहर गए हुए हैं सभी ने बिल्कुल तन मन धन से सपोर्ट किया है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
धन भी इसी में आ जाता है भाई, ये तो जो तन मन, मन से तन से सपोर्ट करता है सभी कुछ ऐसा, ऐसा आ जाता है। धन की तो आपके भाई ने जरूरत है नहीं।
हम्म। बिल्कुल। आशीष भाई, सबसे पहले दर्शक जानना चाहो भाई, कितने साल की आपकी haryanapolice में जो जॉब करते हुए कितना समय आपको हो गया था?
देखिए करीब 19 साल की जॉब हो चुकी है।
हम्म।
हाँ जी।
जी। अच्छा, एक वीडियो जो लगातार है वो वायरल होने लग रही है दो तीन दिन से, साध्वी देवा ठाकुर, शायद वीडियो भी आपने उनकी देखी भी होगी, वो लगातार आपके ऊपर आरोप भी लगाने लग रही है कि भाई अनाप शनाप आप बोल रहे थे, आप अपने आप को फिल्मी स्टाइल में सिंघम कहलवाना चाहते थे, इस प्रकार के जो कार्य कर रहे थे, उसके बारे में आपकी क्या राय है जो साध्वी देवा ठाकुर के जो बयान है?
देखिए पहली तो बात है, कोई ये चाहेगा भी मुझे सिंघम कहा जाए, को आया जाए, ऐसे ये नहीं होता।
जी। हम्म।
ये जनता ने ही मेरा नाम दिया, मेरा नाम आशीष है, इसमें सिंघम वाली कोई बात नहीं है।
हम्म।
मैं एक जैसे आम हैं जनता, उसी के बीच से निकला हुआ एक देश का सिपाही हूँ और देश का सेवक हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो आप कोई किस कौन सी?
साध्वी देवा ठाकुर।
हाँ जी।
जी।
ऐसे देखो अपना आज़ाद देश है, सभी को अपने विचार रखने की आज़ादी है, सभी को बोलने की आज़ादी है और उसको आज़ादी है अपना जो विचार है उनके वो ऐसे रखेंगे, जे, जिसके जैसे विचार हैं वो अपने रखेगा, इसमें हम किसी पे टिप्पणी नहीं कर सकते।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
जिसके जैसे विचार अपना रखेगा, हम किसी को रोक नहीं सकते।
हम्म। हम्म। अच्छा आशीष भाई, बर्खास्त कर दिए गए हैं आप, 20 साल के आप कह रहे हैं आपकी लगभग जॉब रही है 20 साल तक, तो ऐसी कौन सी बात रही है कि भाई ये बात यहाँ तक आ गई है? क्योंकि जो जनता है, जनता तो केवल वीडियो ही देखने लग रहे हैं, उनको ये नहीं पता भाई कौन सी धाराएं लगाई गई हैं, किन धाराओं के तहत आपके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है, आपको जेल भी भेज दिया गया था, तो कौन सा मामला पुलिस प्रशासन की तरफ से बनाया गया है?
देखिए कुछ नहीं था, केवल करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठाने का, जो पानीपत में लोग परेशान थे करप्शन से, अतिक्रमण से, जाम से, नशाखोरी से और जो भी हर सिस्टम से, यानी कि हर लोग सिस्टम से परेशान थे।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मैंने धीरे धीरे करके सारा सिस्टम जैसे करप्शन से लेके और जाम से लेके अतिक्रमण से लेके जो ये नशा तस्करी, अवैध स्मगलिंग, ये जो 80 परसेंट तक मैं लोगों को अपने साथ लेके, सभी को, छोटे बड़े सभी को साथ लेके मैं 80 परसेंट तक कामयाब हो भी गया था।
हम्म। हम्म।
केवल 20 परसेंट जो बड़े अधिकारी की सह में जो काम कर रहे थे रिश्वतखोर, देखो सभी रिश्वतखोर नहीं हैं, बहुत से ईमानदारी से भी ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे बंदे हैं जो कुछ तो यानी कि जो अधिकारी के संरक्षण में हैं, वे खुलेआम रिश्वत लेते हैं, बस वो रह गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो, जो अपनी मर्जी से जो करते थे वही अधिकारी से दूर हट के अपनी पर्सनली तौर पे जैसे वसूली करते थे, बदसलूकी करते थे, बुरा व्यवहार करते थे, एक चेंजमेंट आ गया था।
हम्म।
जैसे पुलिस को देख के डरते थे ना लोग, यानी कि एक ऐसी छवि पुलिस की उभर गई थी जहां हरियाणा पुलिस जिंदाबाद, हरियाणा पुलिस जिंदाबाद, ऐसे नारे लगाने लग गए थे लोग।
हम्म, हम्म।
लोग जैसे पुलिस को अपना दुश्मन समझते थे। मैंने कोशिश की भाई इनको अपना दोस्त बना के सभी को फेवर में लेके सभी बुराइयों को ख़त्म किया जाए।
हम्म। अच्छा, काफ़ी साथियों के कमेंट भी है, उनकी राय भी है। चलो भी देखो, आप अच्छा काम कर रहे हो, आपने भ्रष्टाचार रोका, आपने लगाम लगाई, आपका कहना है, आपकी ये बयान भी है और ग्राउंड लेवल पर आपकी जो काफ़ी वीडियो है वो वायरल भी होने लग रही है। भाई अतिक्रमण जहाँ पर होने लग रहा था आपने वहाँ पर रोका, जहाँ पर कानून का उल्लंघन होने लग रहा था, चाहे वो कितना बड़ा अधिकारी अफसर क्यों ना हो, आपने उसको कानून का पाठ पढ़ाने का कार्य किया। लेकिन ये कह रहे हैं कि हरियाणा में जो लगभग जो सत्तर हज़ार जो हरियाणा पुलिस के जो जवान है, यदि वो सभी आपकी तरह यदि ऐसे करने लग जाएं तो फिर वो बाकी का क्या हाल होगा? मतलब सब आपकी तरह सिंघम बन जाए, सब इस प्रकार के काम करने लग जाए, तो बाकी मतलब फिर व्यवस्था डगमगा नहीं जाओगे, आपने नहीं लगता?
सब ऐसा काम करे ना एक 24 घंटे के अंदर सब कुछ जो गलत अवैध है प्रशासन राम राज आ जाए सभी ऐसे करने लग जाएं तो राम राज आ जाए।
जी।
सरकारी कर्मचारी हैं जैसे प्राइवेट डिपार्टमेंटों में जाओ कोई फ़ोन वाले कंपनी है जो छोटी छोटी कंपनी है उनमें दस दस हज़ार में कर्मचारी इतने अच्छे से बात करते हैं जाते काम होते हैं लोगों के अच्छे से उनको सुविधा में पानी पिलाया जाता है चाय की पता की जाती है बैठने की सुविधा होती है। हम सरकारी उधर चले जाएं विभाग में पहले तो बात कोई हाजिर ही नहीं मिलता। एक आधा हाजिर मिल गया तो टाइम पे टाइम देता रहेगा फिर आना फिर आना। अगर वो मिल भी गया तो ना तो किसी के साथ सभ्य तरीके से पेश आया जाता जो सरकारी कर्मचारी हैं। तो जबकि वे दस हज़ार रुपये तनख्वाह लेते प्राइवेट सेक्टर में दस से पंद्रह हज़ार और ये अस्सी अस्सी हज़ार लाख लाख रुपए तनख्वाह लेते हैं। और उनमें काम भी सेकंडों में करते हैं और जो ये लाखों रुपए की लोगों से के टैक्स के पैसे लेते हैं ये एक तो ये गुंडे की तरह व्यवहार किया जाता है। ये से ये बोझ मानते हैं कोई आ गया ना काम करवाने इनका माथा ठनकता है भाई अपना कोई आ गया। तो इसलिए यानी कि ये कुछ उस बुरे उसमें चले ये तो 20-30 परसेंट जो अच्छे लोग हैं ना हर डिपार्टमेंट में सरकारी डिपार्टमेंट में उनकी वजह से ही देश चला हुआ है।
चलो भाई देख लो यानी कि सबसे बड़ी बात तो यह है कि पुलिस वाला ने नुका अगर कि भाई रस्सी का सांप बना दे यानी कि इससे भी छोटे है मुद्दा न बहुत बड़ा बवाल और बहुत बड़ा हंगामा यानी कि उस मुद्दा बात कुछ नहीं होती लेकिन बात का बतंगड़ पुलिस वाले बना सके या बात सुनी भी है तो हमने। लेकिन आशीष भाई की जो वीडियो वायरल हुई थी ज़्यादातर वो इस वजह से हुई थी कि भाई भ्रष्टाचार को रोकने के लिए और फिल्मी स्टाइल में यानी कि इनका नाम सिंघम भाई मीडिया वाला ने या जनता ने लोगों ने प्यार से इसका नाम रखा था कि भाई जो फिल्म में अजय देवगन जो सिंघम फिल्म में जो रोल निभा हुआ उस हिसाब से एक ईमानदारी की मूर्ति यानी कि ईमानदारी के तौर पे एक पहचान बन गई थी। लेकिन भाई क्या अगर शासन और प्रशासन के टकराना को छोटी बात को नहीं शासन और प्रशासन के यदि टकरा गया है आज तो आज इनका यह हाल है कि इनको आज बर्खास्त कर दिया गया है। कई साथियों के कमेंट आने लग रहे हैं कि भाई सिंघम अब तो चुनाव लड़ेंगे तैयारी करेंगे चाहे जिला पार्षद बनेंगे नहीं एमएलए की टिकट तो पक्की मिलेगी। तो उन्होंने कहें भाई तो, तो राजनीति जरूर करेंगे समाज सेवा करेंगे।
देखिए मेरा ऐसा कोई भी वो नहीं है। मैं हूँ एक सिंपल यानी कि नंगे पैर भी रह लूँगा यानी कि मुझे किसी भी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। एक दो टाइम का रोट खाना मिल जाए सिंपल और सोने को एक वो मिल जाए बस। और अपना इससे आगे मेरी कोई वो पर्सनल वो नहीं है मेरा भाई ओढ़ने पहनने खाने पीने का मेरा कोई शौक नहीं है।
बिल्कुल। मुझे अच्छा बिल्कुल। सिंघम भाई एक कड़वा सवाल आपसे। आप कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार को रोकने के लिए लगाम लगानी ज़रूरी थी। अच्छा आपकी ड्यूटी ट्रैफिक पुलिस में थे आप?
ट्रैफिक पुलिस में लगा रखी थी ड्यूटी आपकी?
हाँ हाँ ट्रैफिक में।
ठीक है। तो आपने मतलब और जो काम होने लग रहे थे तो आप उनको भी रोकने का प्रयास करते थे। हालांकि जो आपकी ड्यूटी जो दी गई थी प्रशासन की तरफ से, जो डिपार्टमेंट की तरफ से आपको जो ड्यूटी लगाई गई थी, आप उसके अलावा भी अनदर काम में हस्तक्षेप करने का प्रयास करते थे। ऐसे कमेंट भी आने लग रहे हैं, ऐसे लोगों की राय भी है कि जो दायरा था आपका, जो रेखा खींच दी भाई इससे अलग काम नहीं करना है, फिर आप अलग से इंटरफियर क्यों करते थे? कानून कोर्ट नाम की कोई चीज़ होगी।
देखिए, देश का, अपने देश का प्रत्येक नागरिक गलत काम कहीं पे भी हो रहा है उसको रोकने का वो उसका फर्ज भी बनता है और वो उसको पावर भी है, गलत काम को कोई रोक सकता है, इसमें कोई वो नहीं है।
हम्म।
सभी को ये संविधान ने पावर दे रखी है, भाई गलत काम होता है उसका विरोध किया जाए, उसको रोका जाए। और जो ये बार बार उच्च अधिकारी के संज्ञान में लाया, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, मजबूरी के कारण लोगों के जैसे एक ऐसा लोगों से नाता था मेरा, यानी कि जो समाज के लोगों से, यानी कि मैं अधिकारियों के बारे को पचास बार गया हूँ, यहाँ या हो रहा है, यहाँ रिश्वत ली जा रही, लेकिन अधिकारी उसमें सक्षम नहीं था उसको रोकने के लिए। और पब्लिक है, <clears throat> पब्लिक के अब उम्मीद करती है तो पब्लिक साथ देती है और उसमें तो हर पुलिस वाले की ड्यूटी बनती है, हर प्राइवेट आदमी की भी ड्यूटी है, गलत काम होता है रोको। संविधान के अनुसार ये नहीं है कि भाई ड्यूटी रो ट्रैफिक में थी, जाम भी साफ होता था, अतिक्रमण भी होता था, उसके साथ साथ जो महिलाओं की स्नैचिंग होती थी बाजारों में, जब तक मैं ड्यूटी पे रहा ना, चैलेंज के साथ किया, अगर मेरी ड्यूटी के दौरान किसी महिला का पर्स कट जाए या चैन छिन जाए तो मेरे से ले लेना। इतने चले हर रोज दो तीन वारदात होती थी पानीपत में बाजारों में, लेकिन जीरो कर दिया था उसको, जीरो बिल्कुल।
देख लो भाई, या मतलब एक जुनून है आशीष भाई का, अभी भी कह रहा है कि भाई जिस टाइम मेरी ड्यूटी हो आकर दी के मजाल किसी महिला की चैन को छीन के ले जाए, को पर्स चोरी कर ले, बड़े दावे के साथ कहा कर दे कि भाई हम यानी कि खुद पर्स then के दे देंगे अगर यदि कुछ ऐसा हो जाए तो। सिंघम भाई, अब कौन कौन सी धारा है फिलहाल जो आपके ऊपर लग रही है और आगे की क्या प्रक्रिया रहेगी आपकी अब?
देखिए, धाराओं के बारे में तो सरकारी कार्य में बाधा, धमकी, मारपीट, ये कुछ नहीं, ये तो केवल इन्होंने एक सच्चाई की आवाज़ को दबाने के लिए और जनता को डराने के लिए, क्योंकि जनता भी जागरूक हो रही थी, इनका विरोध कर रही थी। मैं मेरे साथ मिलके पूरे पानीपत की जनता जो भी थे, बाहर के भी जहाँ से गलत काम होता था, सभी उसके विरोध में एकजुट हो, हो रहे थे लोग। इन्होंने देख लिया भाई अस्सी परसेंट तो चौपट होएगा तुम्हारा धंधा और ये बीस परसेंट रह रहा है चोरी छिपे, ये भी बंद हो जाएगा। ये तो एक जनता में डर का माहौल पैदा किया गया है ताकि करप्शन के खिलाफ और ये गलत कामों के खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठा सके। पुलिस को आज खुली छोड़ दे SP, SP ने लेकिन इतना बाउंड कर रखा पानीपत पुलिस वालों को, केवल एक आधे उसको छोड़ के बाकी को ये कह रखा भाई इसमें कहीं पे रेड नहीं करोगे, कहीं को किसी गलत आदमी को पकड़ोगे नहीं, ये नशे वगैरह का होता है। मेरे को खुद पुलिस वालों ने बताया है, हमारे को मना आई है भाई तुम इस पे रेड नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, उनकी मजबूरी है ना। तो एक चौबीस घंटे भी नहीं उठा गलत काम पे इतनी फोर्स पे।
अच्छा, SP की तरफ से भी एक बयान वायरल है भाई, आप मानसिक तौर पे बीमार हो क्या?
<laughs> मैं अगर मानसिक तौर पे बीमार हूँ फिर उसको जेल थोड़ी भी जो है यानी कि किसो मान ले SP की ये मान ले बड़ी बात है, करप्शन कर रहा था मैं यो त्यागी था जो मुकेश त्यागी, और 2021 में नवंबर सितंबर अक्टूबर नवंबर के महीने की बात है, SP के मकान में घुस के गालियां दे के आया था, SP दरवाजा बंद करके अंदर घुस गया था, अकबर निकाल लो इसको निकाल लो, SP को गाली दे के आया था।
कौन है? मुकेश त्यागी?
मुकेश त्यागी। SP Shashank मेरी बात सुन ले, 2021 की अगर सुनता हो तो इस वीडियो को, 2021 का दिन याद करे, तेरी गार्ड में वहाँ तेरी कोठी में घुस के गाल देगा, तने एक चोर के कंधे पर रख के बंदूक चलाई है ना, तो किसी ईमानदार आदमी है वो कह देता है मेरे मैं तो दो बार रिजाइन भी दे चुका था, या तो ये इस सिस्टम को सुधारो, नहीं तो मेरे से तो देखा नहीं जाता गलत काम, मेरा रिजाइन मंजूर क्यों नहीं कराया। लेकिन एक चोर के कंधे पे रख के बंदूक चला दी, जो SP को गाली दे के आया है, SP के घर पे गुंडागर्दी करके आया है, SP को शायद पता नहीं इस बंदे का बैकग्राउंड, इसके बारे में आप खुफिया तौर से पता करना पुलिस वालों में भी, इससे बड़ा त्यागी से बड़ा चोर महकमे में और है नहीं, ये कलंक है पुलिस डिपार्टमेंट पे। और कई जगह की वीडियो भी आई हुई है, किसी के रिश्वत लेता है इसका विरोध करते तो कभी बेहोश होके गिर जाता है, कभी धमकी देता है लोगों को, उसकी वीडियो बना के ये कर दूंगा, ये दरखास्त दे के झूठी साची ऐसी कार्रवाई करवाता है।
बिल्कुल, यानी कि देख लो भाई। अच्छा, आपकी जो मानसिकता, आपके दृष्टिकोण पर आशीष भाई, 20 साल का आपका एक्सपीरियंस रहा है पुलिस प्रशासन का, हमने तो सुनने में यही आया भाई, बड़े छोटा तो जब भी हम पूछा करा तो नू कहा करा भाई थाना में पुलिस प्रशासन दौर तो जाना ही नहीं चाहिए, ना तो ये किसी के दोस्त होंगे ना ये किसी के दुश्मन होंगे। आपको क्या लगता है, ईमानदारी से बताना, क्योंकि आप जो समाज सेवा के लिए जो आपने कहा भाई हम तो ईमानदारी से काम करने लग रहे हैं और समाज के लिए आप काम करें, पूरा पुलिस प्रशासन जो डिपार्टमेंट है क्या परसेंट आपना नु सही लगा भाई ईमानदारी तो इतने प्रतिशत सही काम करा है, बाकी तो सारा ही भ्रष्ट है?
देखिए, करीब मेरे हिसाब में पचास से साठ परसेंट सही काम करते हैं इसमें, ठीक है ना। कुछ ऐसे मामले हैं जो बड़े लेवल के होते हैं, उनमें SP हस्तक्षेप करता है, कुछ जो छोटे कर्मचारी हैं खुद थोड़ा बेईमाना कर जाते हैं। लेकिन इसका एक और जायज़ रीजन है ये, जैसे ये तो पीसीआरओ में लुटते जो अनुसंधान करता अधिकारी थाने में, उनके एक केस की इन्वेस्टिगेशन में काफ़ी पैसे खर्च हो जाते हैं, लेकिन उनको वे पैसे नहीं मिलते। अगर वो अगर अपने पैसे से करेंगे ये केस करते हैं तो उनके एक रुपया भी नहीं बचेगा उनके पास, उनकी मजबूरी है।
इसमें उनकी मजबूरी है।
अच्छा, जो थाना में इन्वेस्टिगेशन करे हैं, जो आईओ वो हैं, ये मतलब सही तफ्तीश करे हैं तो इन अपनी जेब से पैसा देना पड़ा है।
देखिए, पहली तो बात है, एक सिस्टम भी बहुत बेकार बना रखा है।
हम्म।
थाने में जो आईओ है, जैसे दो तरह की ड्यूटियाँ होती है, एक तो इन्वेस्टिगेशन जो जांच,
हमने तो नहीं सुनी है कई जगह SP के कौन चलती और आईओ कई मामला में तो करड़ी गांठ बांध है किस मामला में।
नहीं ऐसा कुछ नहीं है, SP के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिलता।
अच्छा। अच्छा, मेन रोल SP का हुआ है।
देखिए, हाँ हाँ, SP का मैन होती है, आईओ होते हैं जो, अगर उनको जैसे एक तो ड्यूटी का लोगों की सेवा नहीं करने देते, हर टाइम कभी वीआईपी ड्यूटी, कभी फलाना ड्यूटी, कभी लॉ एंड ऑर्डर ड्यूटी, लोग घूमते रहते हैं अपनी फरियादें लेके, घूमते रहते, चक्कर काटते रहते हैं।
जी। हम्म। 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 ठीक है। हम्म। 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 हम्म।
कभी उनकी नाइट ड्यूटी, रातों को जागेंगे, दिन में कौन कैसे काम होएगा।
हम्म।
अगर एक आईओ है जिसने जनता की सुनवाई करनी है, वो सारी रात जाग के उसका खुद ही दिमाग खराब हो जाएगा, और दिन में फिर या भी ड्यूटी, फिर अगले दिन फिर ड्यूटी पे ड्यूटी, कदे कोर्ट कभी कहीं, यानी कि एक सिस्टम ऐसा बना रखा है, इनको मानसिक रूप से इतना कमज़ोर कर दिया है पुलिस वालों को, और इनकी ड्यूटी पे ड्यूटी, ड्यूटी पे ड्यूटी, ड्यूटी पे ड्यूटी, उस मामले में जल्दबाजी में लोगों को सही से न्याय नहीं मिल पाता।
हम्म। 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 देख लो भाई, यानी कि देखो कई तरीके के बयान है जो लगातार सामने आने लग रही है और सच्चाई भी है, हर डिपार्टमेंट की सच्चाई है। हालांकि सिंघम भाई तो खुद सामने आ गए मीड-, MEDIA के, हालांकि खुद इनकी जो वीडियो है वो वायरल भी होने लग रही थी। भाई इन तो जहाँ भी भ्रष्टाचार होता देखा वहीं रोकने का प्रयास किया है और जिसका खामियाजा आज ये भुगतने लग रहे हैं, बर्खास्त कर दिए। लेकिन आज भी ये कह रहे हैं भाई मैं अपने आप को गर्व महसूस करूँ हूँ, मैंने तो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी है और जो भी फल इनको दिया गया है ये तो प्रशासन के ऊपर डायरेक्ट आरोप लगाने लग रही है, इसमें प्रशासन की गलत है जो बात है, प्रशासन के ऊपर जिम्मेदार ठहराने लग रहे। आशीष भाई, साध्वी देवा ठाकुर का एक और जो बड़ा विवादित बयान आपके खिलाफ में है कि करनाल में कोई फोटो वायरल की बात और 5 लाख का जो मामला भ्रष्टाचारी का, आपकी पत्नी को लेकर के जो बयान है वो सुनी भी होगा आपने, वो क्या मामला है?
देखिए, मैंने तो सुनी नहीं है, लेकिन तो आप बता रहे हैं, एक, एक आधा पत्रकार और कह रहा था ये बात है, लेकिन मैंने ना तो कोई ऐसा मामला ही, ये हवा हवाई फायरिंग है।
जी। हम्म। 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 हम्म, हम्म।
हवा हवाई फायरिंग समझते हो, जो मन में आया वो कह दिया कि यानी कि कोई बात चली गई, झूठ, झूठ का गोला किसी ने यहाँ से फेंक दिया और धीरे धीरे ऐसे फैला रहे हैं शरारती तत्व।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
ये वाहियात की बातें हैं और अपना अनर्गल बातें हैं जो कर रहा है अपने जैसे, उनको कौन सुनेगा, गलत को कौन सुनता है, सच्चाई तो सच्चाई होती है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म। अच्छा, जिस दिन त्यागी के साथ में जो आपकी जो वीडियो वायरल हुई थी, आपस में जो हाथापाई वाली थी, तो वो उस टाइम पर कह रहे हैं भाई, काफ़ी लोगों का कहना भी आपने उस टाइम पर सीनियर जो आपके अधिकारी हैं, डीएसपी SP रैंक के जो अधिकारी हैं, उनको फ़ोन करके क्यों नहीं बताया भाई आप और जो टीम है, विजिलेंस की टीम है, यदि रिश्वत कोई ले रहा है तो आपने और टीम को बताना था, आप खुद ही वहाँ पर आप एक्शन करने के लिए पहुँच गए।
विजिलेंस टीम है वो मैटर दूसरे होते हैं।
हम्म।
पहले तो भाई सबूत ले आओ, वहाँ किसी से ये थोड़ी कि भाई इसकी एप्लीकेशन आ रही है उसको बुला रहा है उस पर मांगे है, वहाँ तो कोई भी आ गया, जैसे व्हीकलों वाले आते हैं, लोडेड वाहनों वाले आए, रुकवाया, लिया, चल दिए।
हम्म। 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 हम्म।
वो मैटर ऐसा नहीं होता, उसको तो डायरेक्ट रेड करके। और मैंने SP के भी संज्ञान में लिया दो बार, मैं ये रात को टोल पे टोल पे लूटता है लोगों को और दिन में यहाँ लूटता है, लेकिन SP ने भी कोई संज्ञान नहीं लिया।
हम्म। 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 हम्म।
एक डेढ़ महीना इंतजार करके जब ये हो गया भाई पानी सिर से ऊपर चला गया, इसको कोई रोकने वाला नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म
और मैं तो सिर्फ वीडियो बनाने गया था, मेरा उसको रोकने का मतलब ये नहीं था भाई इसके मैं वीडियो बनाने लग गया। जब वो कैद हो गया ना वहाँ व्हीकलों को रुकवाए, उसने मेरे साथ धक्का मुक्की की, गाली गलौज की, मारपीट की।
हम्म।
मैंने तो हाथ, मुझे पता था हाथ नहीं उठाना चाहिए ऐसे किसी के ऊपर, मेरे को कानून का सब ज्ञान है भाई।
हम्म हम्म।
ये वो रिकॉर्डेड हो रही थी बातें, वहाँ के लोग हैं वहाँ आसपास के, उनको सब पता है।
हम्म।
जब वो फिर वो भाग भी गया, जब वहाँ से गाड़ी लेके भाग गए, फिर वो जब जनता ने वहाँ कहना शुरू कर दिया ना भाई ये तो हर रोज़ वसूली करते हैं, हम रोज़ देखते हैं यहाँ सरेआम ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैंने उसी टाइम एस एच ओ को फ़ोन लगाया था, मैं ये अवैध वसूली कर रहे हैं, इसको संभालो।
हम्म।
एस एच ओ का ना कोई रिप्लाई आया, ना एस एच ओ मौके पे आया। ये तो सारी अधिकारियों की इनकी गड़बड़ झाड़ा है ये।
हम्म। अच्छा सिंघम भाई, जिन पत्रकार साथियों ने आपकी वीडियो लगातार दिखाई, आप अच्छे काम कर रहे थे उस टाइम पर भी आपके हौसले के लिए, आपका हौसला बढ़ाने के लिए, मनोबल बढ़ाने के लिए वीडियो काफ़ी दिखाई गई थी यूट्यूबर साथियों ने, पत्रकार साथियों ने, उन्हीं के ऊपर केस दर्ज कर दिया गया है, पता भी होगा आपने। क्या कहना चाहेंगे उस इस मुद्दे को लेकर के पत्रकारों को भी नहीं छोड़ा गया?
संविधान के चौथे स्तंभ पर भी जब ये अटैक करते हैं चोर, तो इससे आप समझ जाओ जनता के अंदर भय का माहौल पैदा करना इनका मकसद है।
हम्म जी। हम्म। हम्म।
और लेकिन मैं इन सब की लड़ाई लड़ूंगा, जो ये पत्रकार भी हैं और जो झूठे मुकदमे लाए हैं, इनको मैं अपने पैसे से इनके सारे हकों की लड़ाई लड़ूंगा।
हम्म। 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 हम्म।
और इनको
अरे पत्रकार है क्या जो वकील होगा, जो खर्चा लगेगा आप पे लड़ोगे केस पे?
नहीं, वकील मैं खुद केसों को ख़त्म करवाएंगे, जांच करवा के, हाँ खेत केसों को ख़त्म करवाएंगे इनको।
अच्छा केस नहीं। हम्म।
सीबीआई तक जाना पड़े, सीबीआई तक जाएंगे भी, जांच हो, मौके पर मौजूद भी नहीं है तो परिप्लान हुआ है, परिप्लान किया गया है ये तो।
हम्म। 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 हम्म।
ये तो जनता को और लोगों को, आम जनता को डराने के लिए, ताकि ये भयभीत रहें और ये कोई आवाज़ ना उठा सके करप्शन के खिलाफ, इसलिए इन्होंने ये सारा षड्यंत्र रखा रचा गया है।
हम्म। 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 अच्छा भाई साहब, अब आपका हौसला कैसा है? ये तो नहीं कि आपका मनोबल टूट गया हो, बर्खास्त आप कर दिए, अब नु पछतावा हो रहा हो भाई ये नहीं करते तो शायद नौकरी पर होते ही हम।
मुझे नौकरी का ना तो कोई लालच है, मैंने पैसे के लिए कभी नौकरी नहीं की।
हम्म।
मैंने तो लोगों का सहयोग होता रहे, क्योंकि लोगों पे बड़े अत्याचार होते हैं, यानी कि एक मैं उनके साथ खड़ा होता था, उनको हौसला बता था और मैं कानूनी रूप से बता भी देता था इसमें ये मैटर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अब थोड़ा ये हो गया भाई, मैं उनकी हेल्प करने के लिए जब तो वहाँ मौजूद होता था, ड्यूटी पे रहता था सारा दिन, उनकी हेल्प करता था जिसका भी फ़ोन आता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर भी कानूनी रूप से मैं अपने फ़ोन के द्वारा उनकी हेल्प करूँगा जिसका मेरे फ़ोन पास फ़ोन आएगा, एक रास्ता दिखाऊँगा उसे। जैसे हमें अब जाना है दिल्ली, हम चल पड़ेंगे चंडीगढ़ की तरफ, तो हमें दिल्ली पहुंच नहीं पाएंगे, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
चाहे कितना हवाई जहाज में बैठ ले जब भी नहीं पहुंच, अगर दिल्ली की तरफ जाएंगे चाहे कछुए की चाल चले हम, हाँ हम वहाँ पहुँच जाएंगे।
हम्म हम्म। पैदल चलो चाहे जब भी पहुंचेगा।
ऐसे कानूनी रास्ता दिखाऊंगा।
बिल्कुल। तो देख लो भाई, आशीष जो हरियाणा पुलिस के जवान है फिलहाल बर्खास्त कर दिए गए हैं। सिंघम के नाम से पूरी इंडिया में इनको जाना जाता है अच्छे कामों को लेकर के। तो इनका अभी भी कहना है भाई आत्मविश्वास मनोबल आज भी जो का तो है, कोई भी इनके पास सहायता मांगेगा या कोई भी किसी प्रकार की सलाह, कानूनी सलाह मांगेगा तो उसको सही रास्ता दिखाया जाएगा और बताया जाएगा। समाज के जो कार्य हैं वो ऐसे ही जो कि तो जारी है। कई साथियों का नू भी कहना भाई आशीष भाई, जब ड्यूटी पर होते हैं तो समाज सेवा भी आपकी चलती रहती, अब कैसे करेंगे भाई, जब तो ड्यूटी पर होंगे होंगे आप करे जाते, लेकिन अब तो ड्यूटी ये चली गई, आपकी नौकरी ये चली गई, ऐसे भी बोल रहे हैं भाई वो भी रह जाते और समाज सेवा करते रहते।
देखिए वहाँ थोड़ा और ज़्यादा अच्छे से कर सकते थे, वहाँ और थोड़ा ज़्यादा अच्छे से कर सकते थे, लेकिन अब थोड़ा हाँ ये हो गया ना, उस टाइम तो वहाँ जनता के बीच में रहना था, लेकिन यहाँ भी से जो लोगों को सलाह होगी, जो भी उनकी सेवा होगी, जो भी उनके हाँ हाँ करते रहेंगे, एक रास्ता दिखाते रहेंगे, भाई ऐसे चलो ऐसे चलो।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। वो निरंतर जारी रहेगी।
और इससे भी दूर मेन पॉइंट अपने देश में शिक्षा की बहुत ज़्यादा कमी है, जागरूकता की, इसीलिए क्राइम बढ़ रहे हैं।
हम्म।
और क्राइम बढ़ने का कारण है यानी कि पुलिस की कार्रवाई ढीला ढाला रवैया, लोग फिर आपस में लगड़ा झगड़ा करके आपस में उस बात छोटे मैटर को बड़ा बना देते हैं, लोगों में जागरूकता की कमी है।
और लोगों में जागरूकता कम। हम्म। बिल्कुल। चलो भाई फिलहाल वीडियो आपने देख ली है, सिंघम हमारे साथ मौजूद थे। कमेंट बॉक्स में सिंघम के विचारों को लेकर के फिलहाल जो मुद्दा था पूरे हरियाणा पूरे इंडिया के अंदर है, सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर वायरल जो होने लग रहा था, वीडियो को शेयर कीजिएगा। ग्राउंड MEDIA के लिए अपने कैमरामैन सोगिंजर के साथ मैं जय भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड MEDIA चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।